अवसधियो गुणों से युक्त सुपारी का इस्तिमाल पूजा पाट और गुट का तमाकु बनाने में किया जाता है। देखने में छोटी सी सुपारी दातों का दर्द दूर करने के साथ ही बावसीर के लिए फायदे मंद होती है। दोस्तों आईरवेद में कई ऐसे नट्स का जिकर है जो नेचुरली अवसधियो गुणों का भंडार है। इनमें सुपारी भी एक है। इसका सबसे ज्यादा इस्तिमाल पूजा पाट और गुट का तमाकु बनाने में किया जाता है। देखने में बेशक ये छोटी लगे लेकिन इसके स्वास्त लाभ काफी चमतकारी है। इसमें अनेक परकार के स्वास्त वर्धक गुर पाये जाते हैं जो सुपारी को एक आईरवेदिक औसधी बनाते हैं। आईरवेद प्राचीन काल से ही सुपारी का इस्तिमाल कई परकार की दवाएं बनाने के लिए किया जाता है। ये मार्केट में 2-5 रुपे की कीमत में असानी से मिल जाती है। अब सवाल है कि सुपारी क्यों फायदे मंद है। कीन परसानियों में दिला सकती है निजाद। इसका सेवन कैसे करे। दोस्तों ऐसे ही इंट्रेस्टिंग और महतपूर जानकारी के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। फेस्बुक पर देख रहे हैं तो फोलो कर ले। ताकि हम आपके लिए ऐसे ही नई-नई जनकारिया लाते रहें। तो चलिए बीना देरी की ये वीडियो में आगे बढ़ते हैं। और सबसे पहले जानते हैं कीन खास तत्तों से भरपूर है सुपारी। ज्यादा तर लोग सुपारी को गुठ का तमाकू से जोड़ कर देखते हैं। लेकिन ऐसा गलत हैं क्योंकि यह एक काश्ट फल होता है। इस फल में फेलवोनोईट, एलकलाइट, ग्लूकोसाइट, आईसोप्रनाइट, एमीनो एसिट और यूजे नाल जैसे खास तत्तों पाये जाते हैं। ये शरीर के लिए कुछ जरूरी एंटी अक्सिडेंट के रूप में काम करते हैं। और कई भीमारियों से बचाओं में मदद करते हैं। इसके सेवन से कई भीमारियों से बचा जा सकता है। सुपारी खाने के पाँच चमतकारी स्वास्तलाव ये हैं। उल्टी रोकें। सुपारी का सेवन उल्टी रोकने में बेहत असरदार हैं। द्रसल सुपारी में कई ऐसे सक्रियत तत्व महजूद हैं जो जी मचलाने की समस्या से निजाद दिला सकते हैं। ऐसे में यदि आपको बार बार उल्टी आ रही है या ऐसा मन हो रहा है तो सुपारी आपके लिए बेहतर अप्सन है। दांत दर्द ठीक करें। सुपारी दांतों से जोड़ी कई परसानियों को दूर करने की छमता रखती है। द्रसल सुपारी में कई ऐसे तत्व पाये जाते हैं जो शरीर में एक एनालजेसिक के रूप में काम कर सकते हैं। ऐसे में जीन लोगों को दांत में दर्द रहता है, उनके लिए सुपारी का इस्तिमाल फायदेमंद साबित हो सकता है। मुह के छाले ठीक करे। और सदिये गुणों से भरपूर सुपारी मुह के छालों को ठीक करने में फायदेमंद होता है। बतादे की सुपारी में ठंड़क परदान करने वाले गुण होते हैं, जो मुह में हुए छालों के दर्द से आराम परदान करती हैं। साथ ही सुपारी में सूजन और लालीमा कम करने वाले गुण भी होते हैं, जो अलसर को ठीक करने में मदद करते हैं। सुपारी में कुछ ऐसे तत्व भी पाये जाते हैं जो पेट और आतों की कारी की परकिरिया को समान बनाए रखने में मदद करते हैं। सुपारी का सेवन करने से दस्त जैसी समस्याओं को दूर भी किया जा सकता है। बवासीर ठीक करें बवासीर में सुपारी का पानी पीना बेहत फायदे मन्द हो सकता है द्रसल सुपारी बाबेल मूमेंट और मेटाबोलिजम तेज करने में मददगार है साथ ही ये कबज की समस्या को कम करने में मदद करती है इस्तमाल का तरीका सुपारी के सेहत लाव लेने के लिए इसका कोई तरह से सेवन किया जा सकता है फिर भी इसका सबसे अच्छा तरीका चूण को गुनगुने पानी के साथ लेना है इसके साथ ही आप चाय या दूद में डाल कर काड़ा बना कर इसका सेवन कर सकते हैं तो दोस्तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, आशा करता हूँ दोस्तो आज की जानकारी आपको बेहत पसंद आई होगी, ऐसे ही नई नई जानकारिया हम आपको देते रहेंगे.